हम अपना बेटर वर्जन बनना चाहते हैं ना, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी होता है कि हम habits के ऊपर काम करें, कुछ नई habits डेवलप करें और कुछ ऐसी habits जो हमको हमारा बेटर वर्जन बनने से रोक रही हैं उनको हम ड्रॉप कर दें। और जैसे कि आप सब जानते हो कि मैं भी पर्सनल ग्रोथ की जर्नी पे हूँ, तो इसीलिए मैं भी ना हर साल कुछ न्यू habits को अपनी डेली रूटीन का पार्ट बना लेती हूँ ताकि मैं भी हर साल अपना बेटर वर्जन बनती रहूँ। हाय, कैसे हैं आप? मैं हूँ डॉक्टर शिखा और आज के video में मैं आपके साथ 10 ऐसी न्यू हैबिट share करने वाली हूँ जो मैंने इस साल डेवलप की और जिन्होंने मुझे मेरे पर्सनल ग्रोथ की जर्नी पे, सेल्फ इंप्रूवमेंट की जर्नी पे एक स्टेप और आगे बढ़ा दिया। मगर वीडियो शुरू करने से पहले इनके साथ मेरा ये फेस आज पहली बार देख रहे हो ना, तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही videos अपलोड करती हूँ जो हमारी quality of life को इम्प्रूव करके हमें हमारे higher self से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. और अगर आप भी मेरी तरह पर्सनल ग्रोथ की जर्नी पे हो ना, तो इन सब habits को नोट डाउन कर लेना और कोशिश करना कि वन बाय वन आप इन habits को अपनी लाइफ में इंक्लूड कर सको। तो ये सारी habits ना लाइफ के अलग अलग एरिया से रिलेटेड है। तो जो सबसे पहली हैबिट है ना, उसने मेरी प्रोडक्टिविटी लेवल्स को इंप्रूव किया और वो ये थी कि मैंने खुद अपने साथ एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया जिसमें कि सिर्फ मैं ही हूँ। तो उस ग्रुप में मुझे बहुत सारे बेनिफिट्स हुए, क्योंकि कई बार क्या होता था कि यूट्यूब पे या फिर गूगल पे मैं कई बार कोई आर्टिकल पढ़ती थी और होता था कि मैं इसको बाद में पढ़ूंगी, फेवरेट्स में ऐड कर लेती थी, वॉच लेटर में ऐड कर लेती थी videos को, लेकिन बाद में वो माइंड से स्किप हो जाते थे, मैं और और ऐड करती रहती थी और मैं फिर उनको भूल जाती थी देखना। लेकिन जो मैंने व्हाट्सएप ग्रुप बनाया तो उसमें मुझे जो भी कुछ चीज़ ऐसी इंपॉर्टेंट दिखती है ना, कोई आर्टिकल हो, कोई रिसर्च हो या कोई वीडियो हो, तो मैं उसको अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे, जो कि मैंने my personal space नाम से बनाया हुआ है, उस पर शेयर कर देती हूँ। और क्योंकि व्हाट्सएप को तो हमें चेक करने की आदत है ही रूटीन में, तो जब भी मैं अपने व्हाट्सएप को चेक करती हूँ तो मैं my personal space को भी चेक कर लेती हूँ। इससे कोई भी चीज़ मेरे माइंड से स्किप नहीं होती। तो कुछ भी चीज़ जो मुझे अपने आप को याद दिलानी हो, कोई बहुत ज़रूरी टास्क हो मुझे करना हो, या फिर दिन में कभी वैसे ही जैसे आइडियाज़ आ जाते हैं माइंड में, उनको कहीं पर नोट करना हो, तो ये सारी चीज़ें मैं इकट्ठे करके रखती हूँ my personal space पे। और जब मुझे टाइम मिलता है और जब मैं उनसे गो थ्रू हो जाती हूँ तो फिर मैं उनको एक एक करके डिलीट भी कर देती हूँ। इससे मैं अपने थॉट्स एंड आइडियाज़ को बेटर तरीके से ऑर्गेनाइज भी कर लेती हूँ और मेरी जो प्रोडक्टिविटी है ना वो भी इंप्रूव होती है, क्योंकि मैं कुछ भी काम करना भूलती नहीं। जो दूसरी हैबिट है उसने मेरे एनर्जी लेवल्स को इम्प्रूव किया। तो मैंने रिसेंटली एक बुक पढ़ी जो थी how to stop worrying and start living. इस बुक में ना ऑथर ने एक चैप्टर में मेंशन किया हुआ है कि अगर हम चाहते हैं कि हम वरी कम करें तो हमको ना रेस्ट को प्रायोरिटाइज करना चाहिए। तो मैं क्या करती थी कि कई बार मैं आफ्टरनून नैप ले लेती थी, एक पावर नैप सा ले लेती थी, लेकिन कई बार ना मैं पूरे दिन में बिल्कुल रेस्ट नहीं करती थी, सीधा रात को एक बार सोती थी। लेकिन ऑथर ये कहते हैं कि अगर हम अपने जो वेकिंग आवर्स हैं उनको इंक्रीज करना चाहते हैं तो हमको दिन में ना किसी भी टाइम एक बार एक छोटा सा नैप ज़रूर ले लेना चाहिए। अगर हम वो नैप ले लेते हैं तो हमारे वेकिंग आवर्स बढ़ जाते हैं। वेकिंग आवर्स का मतलब ये नहीं कि अगर मैं 10 बजे सो रही थी तो फिर उसके बाद नैप लेने के बाद मुझे 11 बजे ही सोना है, 10:30 बजे मैं सोती हूँ लेट। वेकिंग आवर्स का मतलब है एक्टिव आवर्स, क्योंकि अगर मैं नैप नहीं लेती थी तो क्या होता था कि शाम को 7 बजे के बाद एनर्जी लेवल्स लो होने शुरू हो जाते थे, कोई काम करने का मन नहीं करता था, मेंटली भी थक जाती थी, फिजिकली भी थक जाती थी। तो इसका चैप्टर नंबर 23 है जिसका नाम है कि how to add 1 hour a day to your waking life.
उसमें उन्होंने बोला कि अगर हम एक बार पावर नैप ले लेते हैं दिन में तो हम ज़्यादा एक्टिव रह पाते हैं। और मैंने इस चीज़ को जब इम्प्लीमेंट किया तो मुझे पता चला कि अगर मैं आफ्टर लंच एक छोटा सा नैप ले लेती हूँ, पावर नैप ले लेती हूँ, तो उससे मैं ज़्यादा एक्टिव रहती हूँ, सोने के टाइम तक भी मैं थकती नहीं, जिससे कि जब मैंने नेक्स्ट डे की प्लानिंग करनी हो, नेक्स्ट डे के टास्क करने हो और जो मेरी इवनिंग रूटीन है, नाइट रूटीन है, वो मैं उसको और ज़्यादा एनर्जेटिक रह के कंप्लीट कर पाती हूँ। जो नेक्स्ट हैबिट मैंने डेवलप की उसने मेरी हेल्थ को इम्प्रूव किया। पहले मैं दिन में तीन मेजर मील्स लेती थी, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर तीनों हैवी वाले होते थे और बीच में स्नैक्स तो होते ही होते हैं हमारे छोटे मोटे। लेकिन अब मैं दिन में सिर्फ दो मेजर मील्स लेती हूँ, ब्रेकफास्ट एंड then evening में जाकर मैं लंच करती हूँ, थोड़ा लेट लंच करती हूँ। टाइम गैप ज़्यादा होता है, सिक्स टू एट आवर्स का टाइम गैप मैं बीच में रखती हूँ ब्रेकफास्ट और लंच के। और उसके बाद अगर मुझे बहुत ही ज़्यादा भूख लग जाए तो हल्का फुल्का मैं कुछ खा लेती हूँ, कभी फ्रूट खा लिया या जूस पी लिया, लेकिन सिर्फ दो मेजर मील्स लेती हूँ। दिखने में चाहे मेरा वेट कम लग रहा हो चाहे नहीं लग रहा हो, लेकिन मुझको बहुत ज़्यादा अपनी बॉडी लाइट फील होती है, ब्लोटिंग के इश्यूज नहीं होते हैं, जो भी खाओ इजीली डाइजेस्ट हो जाता है और साथ ही साथ मैं ज़्यादा एनर्जेटिक भी फील करती हूँ। जो नेक्स्ट हैबिट है उसने मेरे इंटेलेक्चुअल लेवल्स को इंप्रूव किया। बुक रीडिंग की हैबिट मैंने काफ़ी पहले डेवलप कर ली थी और मैंने आपके साथ ये बहुत बार शेयर किया है कि सेल्फ इंप्रूवमेंट की जो जर्नी है, पर्सनल ग्रोथ की जो जर्नी है, उसके लिए इंस्पायर ही मैं सेल्फ हेल्प बुक्स को पढ़ने के बाद हुई। तो बुक से रिलेटेड ही मैंने एक न्यू हैबिट्स इस साल डेवलप की और वो थी ऑडियो बुक्स को सुनने की। बुक रीड करना मेरी मॉर्निंग रूटीन का एक पार्ट है। मैं ट्रैवल कर रही हूँ, चाहे मैं हॉलीडे पे हूँ, चाहे मैं कितनी ही बिजी हूँ, लेकिन सुबह उठ के मैं बुक ज़रूर पढ़ती हूँ। अब क्योंकि मैंने ऑडियो बुक को भी अपनी डेली रूटीन का पार्ट बना लिया, तो इससे मुझे एक साथ दो दो बुक से लर्निंग मिलती है। और वैसे तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे हमें ऑडियो बुक्स और समरीज सुनने को मिल जाती हैं, लेकिन मैं ऑडियो बुक्स या बुक समरीज कुकू एफ एम से ही सुनती हूँ, क्योंकि इसमें बहुत सारी अच्छी अच्छी सेल्फ हेल्प बुक्स हैं। बहुत सारी ऐसी बुक्स हैं जो कि मेरी टू बी रेड लिस्ट में है काफ़ी टाइम से, लेकिन क्योंकि मैंने ये सोचा हुआ है कि जब तक मेरे पास जो बुक्स मैंने पहले मंगा कर रखी हुई है ना, वो मैं पढ़ना फिनिश नहीं कर देती, तब तक मैंने और न्यू बुक्स ऑर्डर नहीं करनी। तो इसलिए ऑडियो बुक सुनने से मुझे न्यू बुक बाय भी नहीं करनी पड़ती और मुझे उस बुक से लर्निंग भी मिल जाती है। और बेस्ट थिंग ये है कि कुकू एफ एम पे ना हम बुक्स की समरीज या ऑडियो बुक्स जो हैं वो अपनी रीजनल लैंग्वेज में भी सुन सकते हैं, यानी वो बुक्स जो कि मार्केट में जिनके हमें हिंदी वर्जन नहीं मिलते हैं ना, उनकी भी समरीज या उनकी भी ऑडियो बुक्स हम हिंदी में सुन सकते हैं। तो लास्ट ईयर मैंने कुकू एफ एम पे बहुत सारी ऑडियो बुक्स और बुक समरीज सुनी, जिसमें से कि मेरी फेवरेट बनी क्लींस टू हील, जिसमें कि बहुत सारे डिटॉक्सिफिकेशन के मेथड बताए गए हैं, डाइट प्लान्स बताए गए हैं, जिससे कि हम घर रह के अपनी बॉडी को क्लींस कर सकते हैं, इंटरनली डिटॉक्स कर सकते हैं। तो अगर आप भी ऑडियो बुक सुनने की हैबिट को डेवलप करना चाहते हो ना, तो कुकू एफ एम को ज़रूर इंस्टॉल कर लेना। उसको डाउनलोड करने का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में आपके साथ शेयर कर दूंगी। और इसकी अगर हम प्रीमियम मेंबरशिप के लिए अप्लाई करते हैं पूरे साल की, तो उसमें हम कितनी मर्जी बुक सुन सकते हैं डेली बेसिस पे पूरा साल और कितने भी टाइम के लिए सुन सकते हैं। और अगर आप उस मेंबरशिप के लिए अप्लाई करते हुए मेरा Coupon code यूज़ कर लेते हो जो कि है DSM50, तो आपको उस पर फिफ्टी परसेंट ऑफ भी मिल जाता है। तो कुकू एफ एम पे आप बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के पूरे फोकस के साथ बुक्स को सुन सकते हो, जिससे कि आप अपनी पर्सनल ग्रोथ की जर्नी में आगे बढ़ते रहो। नेक्स्ट हैबिट जो मैंने डेवलप की उसने मेरी Mental Health को इम्प्रूव किया।
और वो ये थी कि मैंने ना ना कहना सीखा तो बहुत टाइम से हुआ था, लेकिन मैं उसको प्रैक्टिस नहीं कर रही थी, क्योंकि जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करते ना तब तक हम असली तरीके से नहीं सीखते हैं किसी चीज़ को। तो मैंने ना कहना प्रैक्टिस किया। जैसे कि अगर मेरे साथ कोई गॉसिप करता है तो मैं वहाँ फुल स्टॉप लगा देती हूँ। बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स जिनका मैं पार्ट नहीं बनना चाहती थी, जो कि मुझे मेंटली एग्जॉस्टिंग लगते थे, उनको मैंने लेफ्ट कर दिया। उनमें पार्टिसिपेट करने के लिए मैंने ना कह दिया। हर उस जगह पे, हर उस काम के लिए जहाँ मुझे ये लगता था कि मैं अगर हाँ कर देती हूँ तो मैं एक तरीके से खुद को इग्नोर करूँगी, खुद को नेगलेक्ट करूँगी, तो वहाँ पर मैंने ना कहा। और मैंने पता है इससे ये सीखा कि जब भी हम ना कहते हैं, वे डरते हैं ना किसी को, तो उसका मतलब ये होता है कि हम पीपल प्लीज़र हैं, हम खुद को इग्नोर करके दूसरों को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं। और जब मैंने ना कहना शुरू किया तो मैंने आइडेंटिफाई किया कि हमारे अंदर का ये एक डर ही होता है कि कोई नाराज़ हो जाएगा, तो किसी को नाराज़ करने के डर से हम ना नहीं कह रहे होते। और जब मैंने ना कहा तो मुझे पता चला कि नाराज़ तो कोई भी नहीं होता, और जो लोग नाराज़ होते हैं ना वो अल्टीमेटली कोई ना कोई बहाना ढूंढकर नाराज़ ज़रूर हो जाते हैं। तो हम उनको कब तक प्लीज़ करते रहेंगे खुद को इग्नोर कर करके, एक ना एक दिन तो वह नाराज़ होंगे ही होंगे। तो इसलिए ना कहना ना हमारी Mental Health के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम ना कहना शुरू करते हैं तो हम खुद को प्रायोरिटाइज करना शुरू करते हैं, जो कि एक तरह से सेल्फ लव का ही फॉर्म होता है। जो नेक्स्ट हैबिट मैंने डेवलप की उसने इनर लेवल पे मेरे अंदर बहुत सारे चेंजेस लाने में मुझे हेल्प किया, और वो ये थी कि दिन को तो हम प्लान करते हैं ना, बहुत सारे टास्क प्लान करते हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है। उसके साथ साथ मैंने ये प्लान करना शुरू किया कि मैं आज के दिन में कैसा बिहेवियर करने वाली हूँ, मैं कैसा बिहेव करने वाली हूँ, यानी टू डू के साथ साथ टू बी भी प्लान करना शुरू किया। जैसे अगर मुझे पता है कि आज के दिन मुझे बहुत ज़्यादा काम है तो मैं सुबह उठते ही सोच लेती हूँ कि आज का दिन मैं बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक रहने वाली हूँ। तो इसी तरीके से हर दिन की ना मैं सुबह उठते ही इंटेंशन सेट कर लेती हूँ कि आज मैं कैसी रहने वाली हूँ। जैसे कि आज के दिन मैं किसी को गुस्सा नहीं करूँगी, आज मैं बहुत शांत रहूँगी, आज मैं ज़्यादा स्माइल करूँगी, आज मैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव रहूँगी। तो जब मैं इंटेंशन सेट कर लेती हूँ ना डे की कि आज के दिन मुझे ऐसे ऐसे रहना है, तो मेरे लिए बहुत ईजी हो जाता है उन सब इनर क्वालिटीज़ को डेवलप कर पाना जिनको कि मैं अपनी पर्सनालिटी का पार्ट बनाना चाहती हूँ। तो इसलिए अगर आप भी कोशिश कर रहे हो ना कि किसी क्वालिटी को अपनी पर्सनालिटी का पार्ट बना लो, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा मत सोचो, सुबह उठो और उस दिन के लिए उस चीज़ को प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। सोचो कि वो क्वालिटी आपके अंदर आ गई है। तो जब आप इस तरीके से करना शुरू करोगे ना कि जिसको डेवलप करना है उसको इमेजिन कर लो कि डेवलप हो गई है और अब मुझे उसके ऊपर एक्शन लेना है, तो आप उस क्वालिटी को ज़्यादा इजीली अपनी पर्सनालिटी का पार्ट बना पाते हो। और अपने डे की इंटेंशंस को सेट करने से ना मैं अपने इमोशंस को भी ज़्यादा बेटर तरीके से मैनेज कर पाती हूँ। जो नेक्स्ट हैबिट मैंने डेवलप की उसने भी मेरी Mental Health को इम्प्रूव किया, और वो थी पूरे एक दिन की छुट्टी, यानी उस दिन कोई काम नहीं करना है, ना घर का कोई काम, ना कुकिंग की भी मैं एक टाइम की छुट्टी कर लेती हूँ उस टाइम पे। सिर्फ बेयर मिनिमम टास्क, जैसे छोटी बेटी है उसको रूटीन करानी है, ब्रेकफास्ट बनाना है, बहुत छोटे छोटे से जो काम होते हैं ना वो करती हूँ। बड़े बड़े काम छोड़ के मतलब रिलैक्स को प्रायोरिटाइज करती हूँ कि आज के दिन रिलैक्स के लिए टाइम ज़्यादा, और जो बाकी जो मेरे प्रोफेशन रिलेटेड काम है उनकी तो मैं बिल्कुल छुट्टी कर देती हूँ, उसके बारे में तो मैं सोचती भी नहीं हूँ उस दिन। पहले मैं क्या करती थी, जो एक ऑफ लेना है ना जिस दिन, उस दिन के लिए जो घर के काम होते हैं उनको इकट्ठा करती चली जाती थी।
बाकी सारे वर्किंग डेज में वो सारे काम रह जाते हैं घर के बहुत। तो फिर अब मैं क्या करती हूँ कि मैं ना फाइव टू टेन मिनट्स डेली ऐसे रखती हूँ कि ऐसे कोई एक्स्ट्रा काम हो ना डेली रूटीन से घर के, उनको मैं फाइव टेन मिनट्स के अंदर थोड़ा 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 करती रहती हूँ, ब्लॉक्स में बैचेस में करती रहती हूँ। तो वो एक साथ इतने ज़्यादा नहीं होते, जितना होता है काम साथ के साथ निपटाती चली जाती हूँ, जिसकी वजह से मुझे एक पूरा रेस्ट का डे मिलता है, जिसमें कि अपने रेस्ट को प्रायोरिटाइज करती हूँ और नेक्स्ट वीक की प्लानिंग करती हूँ और अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिटी टाइम स्पेंड करती हूँ। जो नेक्स्ट हैबिट मैंने डेवलप की उसने भी मेरी मेंटल, इमोशनल और स्पिरिचुअल हेल्थ को इम्प्रूव किया है, और वो है साइलेंस प्रैक्टिस करना। मेडिटेशन मैं पहले से करती हूँ, डेली करती हूँ, लेकिन साइलेंस प्रैक्टिस मैंने शुरू किया प्रॉपर मौन व्रत रख के। क्यों? क्योंकि मैंने ये देखा कि मुझे ना बात करना बहुत अच्छा लगता है और जब मुझे कोई मिलता है तो मुझे अंदर से अर्ज होती है कि मैं कुछ तो बात करूं, कुछ तो बात करूं। जिसकी वजह से क्या होता था कि जो मेरे डे का मेन फोकस वाला होता है ना, जिस टाइम हम सबसे ज़्यादा एनर्जी में होते हैं, हमारा फोकस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, उस टाइम को मैं मोस्टली बातें कर कर के ही वेस्ट कर देती थी। तो इसलिए मैंने ये हैबिट डेवलप की कि अब मैं ना दिन में प्रॉपर दो घंटे जब मुझे पता हो कि मुझे पूरे फोकस के साथ काम करना है, मैं मौन व्रत ही रख लेती हूँ। कोई कॉल आती है तो मैं उठाती नहीं हूँ, इसलिए ना मैं किसी से बात करती हूँ, कोई मुझे दिखता भी है तो भी मैं बात नहीं कर पाती क्योंकि मैंने मौन व्रत ले लिया। तो इससे क्या होता है कि माइंड रिलैक्स तो होता ही होता है, साथ ही साथ ना मेरा फोकस और ज़्यादा इंप्रूव हो जाता है, क्योंकि कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं रही। जो सबसे बड़ी डिस्ट्रैक्शन है मेरी बात करने की, वो ख़त्म हो जाती है, तो मेरा सारा का सारा ध्यान मेरे काम पे रहता है। साथ ही साथ जो हमारा इंटरनल चैटर चलता रहता है ना, हम सोचते हैं कि उस इंटरनल चैटर को हम किसी तरीके से कंट्रोल कर लें, कम कर लें, उसकी शुरुआत भी यहाँ से हो जाती है कि जब हम हमारे ये जो बातें करने वाली अर्ज है ना, हम जब बात करनी बंद करेंगे, थोड़ी सी साइलेंस प्रैक्टिस करेंगे एक्सटर्नल लेवल पे, तो धीरे धीरे वो इंटरनल लेवल पर भी उसका असर दिखना शुरू हो जाता है। और दो घंटे जब मैं मौन व्रत रख लेती हूँ ना, तो उससे ये भी होता है कि बाकी पूरा दिन में भी फिर मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलती हूँ, मैं थोड़ा कम बोलती हूँ, सोच लेती हूँ कि जो मैं बात करने वाली हूँ क्या ये बात करनी ज़रूरी है, ज़रूरी है तो करती हूँ, अदरवाइज़ नहीं करती हूँ। बहुत अंदर से एक पीस, एक काम फील होता है। और जो बात करने में मोस्टली एनर्जी मेरी खर्च हो जाती थी ना, उसको भी मैं सेव कर लेती हूँ। जो नेक्स्ट हैबिट मैंने डेवलप की उसने भी मेरी हेल्थ को इम्प्रूव किया, और वो ये कि जब पहले मैं कोई भी स्किन केयर का या मेकअप प्रोडक्ट बाय करती थी ना, तो वो मैं ऐड देख के करती थी कि मेरी किसी फेवरेट एक्ट्रेस ने किसी न्यू प्रोडक्ट को प्रमोट किया तो मैं फटाफट से जाके उसको लेकर आ जाती थी। लेकिन अब मैं क्या करती हूँ, अब मैं पहले उसके लेबल चेक करती हूँ, रिव्यूज़ चेक करती हूँ कि क्या ये जो प्रोडक्ट है मेरी स्किन के अकॉर्डिंगली ये कैसे वर्क करेगा, उसका लेबल ज़रूर चेक कर लेती हूँ कि वो पैराबेन फ्री है कि नहीं, सल्फेट फ्री है कि नहीं। कोशिश करती हूँ कि जितना हो सके नेचुरल, ऑर्गेनिक, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स ही मैं अपनी स्किन पे यूज़ करूँ। तो स्किन केयर के तो मुझे फिर भी बहुत सारे मिल जाते हैं, लेकिन मेकअप के जो प्रोडक्ट्स हैं ना वो बहुत कम मिलते हैं आयुर्वेदिक या ऑर्गेनिक। लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा सा रिसर्च कर करके कुछ अपना जो थोड़ा सा कलेक्शन है उसमें आयुर्वेदिक, नेचुरल, ऑर्गेनिक जो है ना, जो केमिकल फ्री प्रोडक्ट्स हैं वो यूज़ करने शुरू किए। अगर आप चाहते हो कि मैं आपके साथ शेयर करूँ कि कौन से वो प्रोडक्ट्स हैं केमिकल फ्री नेचुरल जो मैं मेकअप के लिए यूज़ करती हूँ, तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। तो इससे एक तो नॉलेज भी इंक्रीज़ हो रही है, प्रोडक्ट्स के बारे में ज़्यादा अच्छे से पता चल जाता है कि क्या केमिकल्स हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, क्योंकि वो हमारी हेल्थ को नुकसान पहुँचाते हैं, तो हमको उनको अवॉइड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए सिर्फ दिखावे के बेसिस पे नहीं, एक्चुअल क्या क्वालिटी है प्रोडक्ट की उसके बेसिस पे ही अब मैं स्किन केयर, हेयर केयर और ब्यूटी प्रोडक्ट्स बाय करती हूँ। जो नेक्स्ट हैबिट मैंने डेवलप की उसने मुझे फाइनेंशियल लेवल पे खुद को इम्प्रूव करने में हेल्प किया, और वो ये कि अब मैं ना अपने एक्सपेंसेस, इनकम दोनों नोट करती हूँ, जिससे कि मुझे क्लियर आइडिया लगता है कि मैं कितना अमाउंट स्पेंड कर रही हूँ, कितना अमाउंट सेव कर रही हूँ, कितना इन्वेस्ट कर रही हूँ। क्योंकि मैंने बहुत बार कोशिश की एक्सपेंसेस को नोट डाउन करने की, लेकिन मैं थोड़ा टाइम करती हूँ फिर मैं भूल जाती हूँ। अब मैंने इस साल ना रेगुलर बेसिस पे एक्सपेंसेस जो है उनको नोट डाउन करना शुरू किया, तो मुझे पता चला कि कितने एक्सपेंसेस ऐसे होते थे जो मैं अननेसेसरी कर जाती थी। उन एक्सपेंसेस के टुवर्ड्स में ज़्यादा अवेयर हुई, इसलिए उन अननेसेसरी एक्सपेंसेस को करने से मैं बच जाती हूँ, जिससे कि मैं ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स और ज़्यादा सेविंग्स कर पाती हूँ। इनमें से कौन सी habits ऐसी हैं जो कि ऑलरेडी आप भी फॉलो करते हो, या कौन सी ऐसी है कि जो आप चाहते हो डेवलप करना, कॉमेंट करके मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।